इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। रेलेंट टेबलेट को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दें क्योंकि इनमें से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इस दवा का प्रभाव उन पर पड़ सकता है। सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट पेट में गड़बड़ी, मुँह में सूखापन, थकान, दवा खाने के बाद आने वाली नींद और एलर्जिक रिएक्शन आते हैं। डॉट। इनमें से अधिकांश अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा से चक्कर और नींद आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह ना जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसके लिए मानसिक फोकस की ज़रूरत हो। यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्योंकि इससे और अधिक चक्कर आ सकते हैं। सेल्फ मेडिकेशन का समर्थन न करें या किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी दवा का सुझाव न दें। यह दवा लेते समय बहुत सारे फ्लूइड्स लेना फ़ायदेमंद है। इसे लेने से पहले, अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। रेलेंट टेबलेट के फ़ायदे। खांसी का इलाज। खांसी हवा का एक अचानक और बलपूर्वक होने वाला निष्कासन है जो गले में तथा वायुमार्ग में म्यूकस या किसी अन्य बाह्य पदार्थ को साफ़ करने में मदद करता है। अगर किसी रोग या एलर्जी के कारण ऐसा अक्सर होता है तो यह परेशान करने वाला हो सकता है। रेलेंट टेबलेट से गाढ़े म्यूकस को पतला करने में मदद मिलती है, जिससे खांसी को खत्म करना आसान हो जाता है। इससे हवा अंदर लेना और बाहर निकलना आसान हो जाता है। यह दवा एलर्जी के लक्षणों, जैसे आँखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में खराश से राहत देगी और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से पूरा करने में मदद करेगी। यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है। आमतौर पर कुछ मिनटों के भीतर काम करना शुरू करता है और इसका प्रभाव कई घंटों तक रहता है। इसे डॉक्टर द्वारा पर पर्ची में लिखे गए गए अनुसार लें। जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता, तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें। यह दवा लेने से आप लक्षणों की चिंता किए बिना बेफिक्र होकर अपनी ज़िंदगी जी सकते हैं। रेलेंट टेबलेट के साइड इफ़ेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। रेलेंट के सामान्य साइड इफ़ेक्ट। पेट खराब होना, मुँह में सूखापन, थकान, चक्कर आना, दवा खाने के बाद आने वाली नींद, एलर्जिक रिएक्शन। रेलेंट टेबलेट का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएँ, कुचलें या तोड़ें नहीं। रेलेंट टेबलेट को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक तय समय पर लिया जाए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।